हरे कृष्णा हरि बोल। तो मैं मेरे वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मेरा वीडियो है लड्डू गोपाल का रात्रि का रूटीन। अगर वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता सकते हैं, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे अपने लाला को देखिए रात का भोजन आ गया है, हलवा बनाई हूँ सिंघाड़े का और ये मैंगो है। तो मैं लाला को चार चार बार खिलाती हूँ। तो देखिए मम्मी खिला दी है, I think ये तीसरी बार है मम्मी खिला रही है इसको। लाला को रात में लाला को मम्मी ही खिलाती है और सुबह तो मैं खिलाती हूँ, लेकिन सुलाने का टाइम मेरा ही होता है, मैं ही अपने लाला को सुलाती हूँ। अब मेरे लाला क्या खाएंगे, मैंगो खाएंगे। तो बहुत प्यार से हम अपने लाला को खिलाते हैं, आपको भी अपने लाला को बहुत प्यार से खिलाना चाहिए। खा लो मेरे लाला, मैं ऐसे बोलती हूँ, राधे राधे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो मैं अपने लाला को खिला देती हूँ। उसके बाद फिर मैं साढ़े सात के करीब मैं अपने लाला को खिला देती हूँ। उसके बाद उनको विश्राम के लिए छोड़ देती हूँ। I think नौ या फिर साढ़े नौ हो जाता है। उसके बाद मैं दूध पिलाती हूँ। तो दूध पिलाना तो आपको बहुत आवश्यक है। लड्डू गोपाल को सुलाने से पहले दूध पिलाना, जैसे छोटे बच्चों को हम लोग पिलाते हैं सोने से पहले दूध, उसी तरह तो हमारे लाला भी हैं छोटे, तो उनको भी दूध ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे अपने लाला को दूध पिला रही हूँ। तो इसमें भी आप देख सकते हो चार बार चार चम्मच मैं पिलाती हूँ अपने लाला को। बोलती हूँ पी लो मेरे बाबू, पी लो मेरे भाई, ऐसे पी लो मेरा सोना, ऐसे बोलती हूँ मैं अपने लाला को। तो मैं अपने लाला को अपना भाई मानती हूँ। तो अगर आप लोग भी अपने लाला को क्या मानते हो तो कमेंट्स में बोल सकते हो क्या क्या आप मानते हो अपने लाला को। देखिए मेरे लाला कितने प्यार से दूध पी रहे हैं। तो मेरा यही रूटीन रहता है सुबह से शाम तक, चार या पाँच, चार बार पाँच बार भोग लगाती हूँ मैं अपने लाला को। तो रात्रि का भोग तो ये रहता है कि पहले उनको खाना खिला दिया जाता है, उसके बाद नौ या साढ़े नौ बजे उनको दूध पिलाया जाता है। तो देखिए ये इनको पिला रहा है, पानी पिला रहे हैं हम। और गौ माता भी हैं तो गौ माता को भी लाला का ही भोग दे देते हैं और पानी पिला देते हैं। तो I think उसका वीडियो नहीं है, लेकिन जब भी आप अपने लाला को पिलाएं तो उनका मुंह ज़रूर पोंछें। तो मैं अपने लाला का मुंह पोंछती हूँ। इसके बाद थोड़ी देर पाँच मिनट दस मिनट तक मैं अपने लाला के पास ये दूध छोड़ देती हूँ, जिससे लाला अपना पी ले। उसके बाद फिर मैं इनका क्या करती हूँ, श्रृंगार हटाती हूँ, जिससे कि वो रेडी हो जाए। तो आप लोग देख सकते हो सोने से पहले भी मैं क्या करती हूँ, एक बार पानी उनको ज़रूर से ज़रूर पिलाती हूँ, क्योंकि रात में उनको प्यास लग सकती है, तो भी मैं रखी रहती हूँ पानी। तो देखिए सारा श्रृंगार हटा दी हूँ। इसके बाद मैं क्या करती हूँ, अपने लाला से थोड़ी देर बात करती हूँ, उनसे लाड करती हूँ और जो भी बातें मेरे मन में आई रहती हैं या फिर दिन में जो भी हुआ रहता है, जो भी प्रॉब्लम होती है, वो सारी बातें मैं इनसे कह देती हूँ।
तो ये जाने अब इसके बाद मैं क्या करती हूँ, उनका बिस्तर सही करती हूँ। तो ये देखिए मैं मच्छरदानी में उनको सुलाती हूँ, क्योंकि मेरे यहाँ क्या होता है, चूहा बहुत ज़्यादा है, तो इस रीज़न से कि मच्छरदानी में वो सेफ़ रहेंगे। तो यहाँ पे मैं उनका बिस्तर सही कर रही हूँ, पूरा साफ़ करके क्लीन करके। इसके बाद फिर मैं क्या करूँगी, इनका देखिए इनका जितना भी ज्वेलरी है जो भी मैं निकाली हूँ वो सारा का सारा रख रही हूँ, तो आप देख सकते हो। और आप लोग मैक्सिमम मेरी वीडियो में देखे होंगे कि मैं तुलसी पत्ता नहीं डालती हूँ, जबकि लाला को बहुत आवश्यक है। तुलसी पत्ता के बिना लाला ग्रहण नहीं करते हैं कोई भी भोग। तो मैं क्या करती हूँ, मेरे यहाँ तुलसी सूख जाती हैं, तो मैं क्या करती हूँ तुलसी माला रख ली हूँ। तुलसी माला से उसको टच करा दो या फिर लाला के पास रख दो, तो लाला भोग स्वीकार करेंगे। तो मैं लाला से थोड़ी देर बातें करती हूँ सुलाने से पहले भी, और उसके बाद फिर मैं क्या करती हूँ, उनको सुलाने के पैर के नीचे एक कुशन रखती हूँ और एक हाथ के नीचे रखती हूँ, और थोड़ा हाथ पैर उनका दबाती हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। मैं बोलती हूँ हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे, या तो राधा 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 बोलती हूँ, या फिर मेरा बाबू, मेरा सोना, मेरा बेटा, ऐसे मैं अपने बोलती हूँ। तो आप लोग भी कुछ भी बोल सकते हो, आप लोग का जो भी भाव है, तो ये सब भाव पे डिपेंड करता है, जो भाव आता है आप वो करिए। और ये सारा लाला का ही है। तो देखिए मेरे लाला यहाँ पे सो गए हैं, तकिया लगा दी हूँ, चादर लगा के सुला दी हूँ।